हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। आज मैं ब्रेकफास्ट में बना रही हूँ पास्ता और आज आप सभी के साथ पास्ता की रेसिपी शेयर करूँगी। तो ये बच्चों का तो ऑलमोस्ट फेवरेट होता ही है, लेकिन बड़ों का भी फेवरेट होता है। और मैं किस तरीके से पास्ता बनाती हूँ आज मैं आप सभी के साथ शेयर करूँगी इसकी वीडियो। तो लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको दिखा देती हूँ मैंने क्या क्या सामान लिया है। सबसे पहले मैंने ले लिया है पास्ता एक बाउल। यहाँ मैं दो पर्सन के लिए पास्ता बना रही हूँ तो मैंने एक बाउल पास्ता ले लिया। ये मैंने ले लिया शिमला मिर्च, जिनको मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है। और ये ले लिए मैंने दो छोटे साइज़ के टमाटर, इनको भी छोटा छोटा काट लिया है। एक ले ली है प्याज, प्याज को भी छोटे छोटे पीस में काट लिया है। तो अब सबसे पहले हम पास्ता को उबाल लेंगे। पास्ता उबालने के लिए मैंने दो गिलास पानी चढ़ा लिया है। पानी में डाल दूँगी थोड़ा सा नमक उबालते टाइम और थोड़ी सी डाल दूँगी चिकनाई। देखिए, अगर आप रिफाइंड यूज करें तो ऐसे ही डाल दीजिए, अगर सरसों का तेल यूज करें तो सरसों के तेल को पहले पका लीजिए। फिर इसमें उबाल आने के बाद हम पास्ता डाल देंगे। देखिए, चिकनाई इसलिए डाली है कि जब हमारा पास्ता उबल जाएगा तो बिल्कुल चिपकेगा नहीं और ये खिला खिला बनेगा। अब पास्ता देखिए कितने अच्छे से उबाल आ रहे हैं इसमें। तो अब हम अपना पास्ता चेक कर लेंगे। जब ये पक जाएगा तो ये ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। अभी मैं आपको दिखा दूँगी। ये देखिए, इसका हल्का सा कलर चेंज हो गया है, लेकिन ये अभी पूरा पूरा नहीं पका है। तो इसे अभी अभी और पका लेंगे। देखिए, इसे बहुत ज़्यादा भी नहीं पकाना क्योंकि ज़्यादा अगर पक गया तो ये रबड़ की तरह खींचेगा। तो इसे एक लिमिट तक ही हमें पकाना है। देखिए, अब हमारा पास्ता तैयार है। तो अब हम इसे निकालेंगे एक छन्नी में। मैंने पास्ते को छन्नी में निकाल दिया है। बिल्कुल खिला खिला हमारा पास्ता उबला है। तो अब हम एक लोहे की कढ़ाई ले लेंगे, उसमें चढ़ा देंगे थोड़ा सा सरसों का तेल। जब सरसों का तेल अच्छे से पक जाएगा तो उसमें डाल देंगे प्याज। दो से तीन मिनट तक चलाते हुए प्याज को भून लेंगे और उसके बाद ऐड करेंगे उसमें हम अपने मसाले। मसाले आप अपनी पसंद के अनुसार ऐड कीजिएगा। सबसे पहले डाल दूंगी मैं इसमें नमक। देखिए, नमक डालते टाइम ये ध्यान रखिएगा क्योंकि नमक हमने पास्ते में उबालते टाइम भी डाला है, तो नमक उसी हिसाब से डालिएगा। अब डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा धनिया पाउडर। मैं इसमें ज़्यादा चीज़ें यूज नहीं कर रही हूँ, बस मैंने ये तीन चीज़ें ही डाली हैं जो कि ज़रूरी हैं। अब डाल देंगे इसमें कटा हुआ टमाटर, अच्छे से मिक्स कर देंगे और टमाटर को अच्छे से पका लेंगे और पकाने के बाद इसे अच्छे से मैश कर देंगे। इस तरीके से टमाटर को अच्छे से पीस देना है। ये देखिए, इस तरीके से जब टमाटर अच्छे से पक जाएगा तो इसमें डाल देंगे हम अपनी कटी हुई शिमला मिर्च और अच्छे से मिक्स कर देंगे।
अगर आप लाल मिर्च भी खाते हैं तो लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। मैं लाल मिर्च का यूज़ नहीं करती हूँ खाने में, बहुत ही कम करती हूँ, तो इसलिए मैं लाल मिर्च नहीं डाल रही हूँ। अब इसमें डाल देंगे हम अपनी टोमेटो केचप और अच्छे से मिक्स करते हुए ये ग्रेवी हमारी तैयार हो गई है। तो अब हम इसमें अपना पास्ता डाल देंगे। ये देखिए, अब पास्ता डाल दिया है तो इसे अच्छे से कर देंगे मिक्स और दो से तीन मिनट तक चलाना है बस, पास्ता हमारा तैयार हो जाएगा। जब पास्ता तैयार हो जाएगा तो आप उसमें क्रीमी बनाने के लिए उसको मेयोनीज़ भी यूज कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इसमें मेयोनीज़ यूज कर रही हूँ, तो ऊपर से डाल दूँगी थोड़ी सी मेयोनीज़। अब ये देखिए, ये पास्ता हमारा तैयार हो गया है, बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है, खिला खिला पास्ता हमारा तैयार हुआ है। तो चलिए अब इसमें डाल देते हैं थोड़ी सी मेयोनीज़, इससे ये क्रीमी हो जाएगा और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो अब हमारा पास्ता तैयार है। गर्मा गर्म मैं ब्रेकफास्ट के लिए प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए, मेरा पास्ता रेडी है, ब्रेकफास्ट रेडी है। आप सभी भी ट्राई कीजिए और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.